क्या सच में डेरी मिल्क में सुवर का मीट मिलाया जाता है चलिए जानते सबसे पहले खेतों में से कोको फल को तोड़ते हैं फिर उनको तोड़ के अंदर के बीज को निकाल लेते हैं फिर कोको के बीज को सुखा कर फैक्टरी में पहुंच आते हैं वहां इन बीजों को रोस् प्रोसेस के साथ साथ बीच बीच में कोको ओयल और बटर को मिला जाता है और चौकलेट बनकर त्यार हो जाता है आपको बता दे कि इंडिया के बाहर जितने भी डेरी मिल्क मिलते हैं उसमें मांस होते हैं बाई मतलब कि उसमें मीट पाए जाते हैं आगे से ध्यान रहें